हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम किसी चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड जितने भी लेटेस्ट खबरें अपडेट सामने आ रही है वो हम लोग इस वीडियो में कवर करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले फॉर्मेलिटीज़ के साथ कि अमेरिकन बाजार कैसा चल रहा है। तो फिलहाल तो 60 पॉइंट की गिरावट नजर आ रही है। पहली बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी एंड उसके बाद लगातार गिरावट। तो पिछले वीडियो में भी मैंने आप लोगों को बताया कि यस, आज के दिन अभी लेट नाइट FOMC की बैठक के जो मिनट्स थे वो रिलीज़ यहाँ पे हो जाएंगे एंड इसके चलते मार्केट इसको अच्छी तरीके से रीड करेगा कि वहाँ के जो एक्सपर्ट थे, मीटिंग्स के मेंबर आप चाहो तो बोल सकते हो कि वो क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि क्या रेट हाइक रोक दिया जाना चाहिए या फिर इन्फ्लेशन का खतरा अभी भी है जिसके चलते रेट हाइक जो चल रहा है उसको कंटिन्यू रखना चाहिए। इसके प्रति हम लोगों को अच्छा खासा रिएक्शन बाजार में आज लेट नाइट देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। फिलहाल की स्थिति की बात करें, अभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो 60 पॉइंट की गिरावट नज़र यहाँ पे आ रही है, ठीक है। देन नैस्डैक की बात करें, 100 पॉइंट के आसपास की गिरावट नज़र यहाँ पे आ रही है। तो हम कह सकते हैं लाल निशान में फिलहाल तो बाजार वर्क कर रहा है। इन्फोसिस के एडीआर की बात करें तो ठीक ही परफॉर्मेंस चल रहा है। आईसीआईसीआई बैंक की अगर हम लोग बात करें तो हरे निशान में, HDFC बैंक की बात करें तो लाल निशान में एकदम न्यूट्रल चल रहा है। विप्रो थोड़ा ठीक ठाक चल रहा है एक परसेंट के आसपास की तेज़ी के साथ। डॉक्टर रेड्डीज़ की बात करें तो ठीक ही परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो टोमेटोज से रिलेटेड कोई ना कोई खबरें आती रहती है, प्राइस लगातार बढ़ रहे हैं। तो इससे रिलेटेड जो एक कंपनी थी आपको पता ही है, मैकडोनल्ड, मतलब वेस्ट लाइफ फूड वर्ल्ड, इसके अंदर ये कंपनी हम लोग का बिजनेस होते हुए देखने को मिल जाता है। तो ये खबर तो हम लोग को ऑलरेडी पता है कि मैकडोनल्ड ने ये ऑफिशियली अनाउंस कर दिया था कि उनके जो बर्गर्स रहेंगे, रैप्स रहेंगे, उसमें वो टमाटो का इस्तेमाल करना फिलहाल तो यहाँ पे रोक रहे करके, ठीक है, क्योंकि प्राइस बढ़ रहा है करके। और जब वो वापस स्टार्ट कर देंगे तो इसका अनाउंसमेंट कर देंगे। सो मैकडोनल्ड के बाद दोस्तों एक और कंपनी BURGER KING, यस दोस्तों, जिसका नाम अभी शेयर मार्केट में चेंज यहाँ पे हो चुका है, रेस्टोरेंट ब्रांड ये नाम उन्होंने यहाँ पे चेंज करके रख दिया है। सो BURGER KING की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इन्होंने भी यहाँ पे ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दिया है कि वो भी अभी टमाटोज़ का इस्तेमाल जो यहाँ पे वो कर रहे थे उनके फूड में, अलग-अलग टाइप के फूड्स रहते हैं, ऑफर करते हैं वो। सो प्राइजेस लगातार बढ़ रहे हैं, तो ऑब्वियसली, अ, दिक्कत हो रही है, अ, मार्जिन्स को मेंटेन करने के लिए, प्रॉफिट निकालने के लिए, क्योंकि बर्गर जो पहले नॉर्मल रहा करते थे उसके प्राइस ही ज़बरदस्त शूट हो जाएंगे तो कौन ही खरीदेगा। तो इसलिए उन्होंने कहा है कि जो भी अगर बर्गर करने, खरीदने के लिए यहाँ पे आएगा तो उसके अंदर TOMATO नहीं रहेगा। तो ये पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। तो मार्केट की बात करें दोस्तों तो ऑलरेडी मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को बताई थी। जो क्यूएसआर वाली कंपनीज रहते हैं उनको इस खबर का बहुत ज़्यादा नुकसान यहाँ पे होता है, ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट फूड से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो उनका बिजनेस देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे रिलीगेयर एंटरप्राइज लिमिटेड, यस, आज के दिन छः सवा छः परसेंट भागा है। इसके पीछे का रीज़न है तो दोस्तों जो बर्मन्स ऑफ डाबर, ये हम लोगों को जो देखने को मिल जाते हैं, तो ये खबर फिलहाल सामने आ रही है कि वो इनमें और पाँच परसेंट स्टेक यहाँ पे खरीदते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। तो इसी चीज़ के चलते हम लोग को स्टॉक और भी अच्छी तरीके से भागते हुए देखने को मिला। ये छोटे-मोटे अपडेट्स है जो कि आपको पता होना चाहिए। देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो नीदरलैंड, इस कंपनी के बाद, अ, कंपनी की बात कर रहा हूँ। ये कंट्री आप सभी लोगों को पता ही है, डच की अगर हम लोग बात करें, हॉलैंड की बात करें सो नीदरलैंड की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इनकी इकोनॉमी रिसेशन में एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इसके पीछे का रीज़न है लगातार इन्फ्लेशन का बढ़ना और उसको रोकने के लिए आपको पता है इंटरेस्ट रेट से रिलेटेड चीज़ें एक्टिविटीज़ होते हुए देखने को मिल जाती है। सो इसी चीज़ के चलते इनकी इकोनॉमी अभी हम लोग को रिसेशन में जाती है, मतलब ग्रोथ नज़र नहीं आ रही है। ठीक है, आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने जाएंगे सो आपका ग्रोथ डिस्ट्रॉय यहाँ पे हो जाता है। एंड लगातार दो क्वार्टर अगर आप यहाँ पे हम कह सकते हैं कि माइनस में अगर आपका ग्रोथ आ जाता है तो टेक्निकली बोला जाता है कि आप रिसेशन में आ चुके हैं करके। तो इसके पहले हम कह सकते हैं कि जर्मनी का नाम यहाँ पे सामने आया था। ठीक है, जर्मनी से पहले अगर मैं बड़े और किसी देश के नाम बताऊँ तो शायद से न्यूजीलैंड का भी नाम सामने आया था। तो ये दिक्कतें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो यूरोपियन कंट्रीज़ में हम कह सकते हैं कि ये दिक्कतें ज़्यादा करके देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन बात करेंगे S B F C finance. Yes दोस्तों, I P O यहाँ पे आया था, ज़बरदस्त यहाँ पे रिस्पॉन्स देखने को मिला था। 62% के प्रीमियम के ऊपर लिस्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो आईपीओ की अगर हम लोग बात करें तो एक और आईपीओ है जो कि फ्राइडे के दिन हम लोग को लिस्ट होते हुए देखने को मिलेगा, वो है कॉनकॉर्ड बायोटेक। अगर इस आईपीओ की बात करें तो बहुत सारे लोगों को ये आईपीओ लगते हुए देखने को मिला है। इसके पीछे का रीज़न है कि एसबीएफसी में बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया था बिकॉज वहाँ पे जीएमपी ज़्यादा देखने को मिल रहा था। सो यहाँ पे बहुत कम लोगों ने इसको प्रेफर किया। एंड अगर देखा गया तो कॉनकॉर्ड बायोटेक की अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे लोगों के अकाउंट में ये शेयर्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। कमेंट सेक्शन से पता चल जाता है। तो फिलहाल हम कह सकते हैं प्रीमियम 115 का चल रहा है, 740 का प्राइस है, मतलब हम कह सकते हैं 10 से 15% का प्रीमियम अभी भी नज़र आ रहा है। हाँ, मार्केट का स्टेबलाइज रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर फ्राइडे तक अगर बाजार में ज़्यादा अगर कुछ बड़ी गिरावट अगर आ जाती है तो फिर डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि ये प्रीमियम जो तीन डिजिट में चल रहा है 115 का, माइट भी दो डिजिट में आ सकता है। सो ये तो इफ़ बट वाली बातें हैं। प्रे करेंगे कि फ्राइडे तक ऐसा कुछ ना हो करके तो अच्छा खासा लिस्टिंग यहाँ पे एटलीस्ट 10-15% पे तो हो ही गया, तो इतना भी ठीक ही है, मुनाफा ही तो मिल जाएगा। सो देख लेते हैं आगे क्या होता है करके। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो वोडाफोन आइडिया से रिलेटेड एक बहुत बड़ी गजब की न्यूज़ सामने आ रही है। ठीक है, तो वोडाफोन आइडिया आप सभी लोगों को पता है कि ठीक, अ, मतलब खुद तो यहाँ पे डूब गया, डूब गया मतलब ठीक है जिंदा तो है, बट साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे कंपनीज थे जो कि उसके साथ बिजनेस करते थे वो फंस गए। जैसे कि इंडस टावर की बात करें, नोकिया की बात करें, ठीक है, IDFC FIRST BANK की बात करें, जिन्होंने इनके साथ बिजनेस किया उनका सबका पैसा अटका हुआ है। सो वोडाफोन आइडिया यहाँ पे पेइंग करना स्टार्ट यहाँ पे कर देगा अक्टूबर ऑनवर्ड्स। किसको? इंडस टावर, नोकिया। ये फिलहाल तो खबर सामने यहाँ पे आती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो अच्छी बात है, अगर वो लाइबिलिटीज़ को यहाँ पे सेट ऑफ करने के लिए यहाँ पे जाएंगे तो इन कंपनीज को कुछ राहत यहाँ पे मिल सकती है। अभी इंडस टावर भी आप देख सकते हो लगातार नीचे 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 नीचे, और ये भी ज़बरदस्त क्रू क्रैश हुआ था, पता है आपको? यस, उन्होंने भी प्रोविज़न यहाँ पे किया था कि हम लोगों ने वोडाफोन आइडिया के साथ डील किया है और अभी हम लोग मान के चल रहे हैं कि वो पैसा आएगा ही नहीं करके। ठीक है, तो इसी चीज़ के चलते आप देख सकते हो कि कितनी ज़्यादा दिक्कतें इन कंपनीज़ को भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। So definitely IDFC FIRST BANK भी यहाँ पे चाहता होगा कि भाई हमारा भी पैसा वापस कर दे करके। हाँ, बहुत सारे लोग पूछते भी सर IDFC FIRST BANK का आप ये हमेशा ये बात बोलते हो कि इतना टाइम यहाँ पे ख़राब कर दिया वोडाफोन आइडिया ने, तो ऐसा कितना लोन IDFC FIRST BANK ने यहाँ पे वोडाफोन आइडिया को दिया था, तो वोडाफोन आइडिया के ऊपर लगभग 1.8 लाख करोड़ का कर्जा है, ठीक है। और उसमें अगर देखा गया तो लगभग 3240 करोड़ का कर्जा वोडाफोन आइडिया वो करता है, हम कह सकते हैं ओस करते हैं किसको, IDFC FIRST BANK को। सो 3240 करोड़ यहाँ पे पे करना बाकी है। एंड अगर हम लोग टोटल लोन बुक की अगर हम लोग बात करें तो IDFC FIRST BANK का जितना भी लोन बुक है उसका 3% जो एक्सपोजर देखने को मिल रहा है उन्होंने वोडाफोन आइडिया को दिया था। इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि इतने समय तक IDFC FIRST BANK एक ही चीज़ में हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा था। इनका पूरा टाइम यहाँ पे वो प्रोविजन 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 करते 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 ही खत्म हो गया, ठीक है। अभी जाके वापस अभी कमबैक होते हुए देखने को मिल रहा है। अभी संभाल कर इन्होंने बिजनेस करना चाहिए। एंड अभी अच्छा इसीलिए देखने को मिल रहा है IDFC FIRST BANK because अभी ये रिटेल बैंकिंग के ओर ज़्यादा फोकस यहाँ पे दे रहे हैं। तो रिटेल बैंकिंग में एक अच्छा स्कोप ये होता है कि अगर पैसा फंसा भी तो ज़्यादा फंसता है नहीं, ठीक है। हाँ, बट उतना ही चैलेंजिंग होता है कि रिटेल बैंकिंग में आप लोगों को बहुत सारे लोगों को लोन देना पड़ेगा कि एक व्यक्ति को मान लीजिए 1 करोड़ दिया, दूसरा एक और व्यक्ति ढूंढना पड़ेगा, एक और करोड़ हुआ, मतलब 2 करोड़ हुआ। ऐसे 100 व्यक्ति अगर आ गए तो 100 करोड़ हुआ। बट अगर कंपनीज की बात करें तो एक ही कंपनी को सीधा 3000 करोड़ का कर्जा यहाँ पे मिल जाता है। हाँ, बट उसके नुकसान भी ऐसे ही होते हैं कि अगर वो फंस गया तो फिर कंपनी के भी लग जाते हैं। येस बैंक की भी हालत क्यों हुई थी, यही तो हालत हुई थी। येस बैंक ने तो अपने पूरे लोन बुक का 10% DHFL को दिया था। जस्ट इमेजिन DHFL आज डी लिस्ट हो गई वो कंपनी, तो इसलिए पूरा पैसा ही उनका चला गया। तो इतना ज़्यादा स्टंट वाले जो कंपनियाँ होती हैं उनसे संभल कर रहना चाहिए, ये पॉइंट हमेशा मैंने आप लोगों को सिखाया है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो यस, जो फेड से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, FOMC Minutes की अगर हम लोग बात करें तो जो ये बैठक यहाँ पे हुई थी 25 से 26 जुलाई के बीच की, तो उसके मिनट्स से रिलेटेड कुछ हाईलाइट्स अभी फिलहाल सामने आ रहे हैं, वो आपके सामने रखना चाहूँगा। 4 मिनट ही यहाँ पे हुआ है, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा उसको ओवरऑल गो थ्रू करने के लिए, बट फिलहाल एक प्राइमा फेसी अगर हम लोग बात करें, ऊपर ऊपर से एक ओवरव्यू कर दे तो मिनट्स में ये बातें फिलहाल तो सामने आ रही है कि जो फेड के ऑफिशियल्स है वो सिग्निफिकेंटली, मतलब अगर देखा गया तो इन्फ्लेशन के रिस्क को ही अपसाइड यहाँ पे मान रहे हैं। तो डेफिनेटली मतलब जो भी अभी का तक का जो डेटा सामने यहाँ पे आया है उस हिसाब से हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि अभी भी फेड के जो मेंबर्स हैं वो इन्फ्लेशन के चलते परेशान होते हुए देखने को मिल रहा है। अगर इन्फ्लेशन ऊपर जाएगा, ये उनको अगर डर लग रहा है तो ऑब्वियसली रेट कट के जो हम लोग सब कट तो नहीं बोलना चाहिए, रेट हाइक जो चल रहा है उसको स्टॉप करने का जो सपना है वो हम कह सकते हैं इसको शायद से फिर थोड़ा बहुत डिले यहाँ पे हो सकता है। अभी जस्ट अभी खबरें सामने आ रही है, टाइम लगेगा पूरा रीड करने के लिए। अभी फिलहाल क्या चल रहा है, अमेरिकन बाजार 80 पॉइंट की गिरावट के साथ यहाँ पे आगे बढ़ रहा है। अभी पूरा रात भर यहाँ पे चलेगा, पूरी तरीके से मिनट्स में एग्जैक्टली क्या लिखा है वो यहाँ पे देखना पड़ेगा। तो ठीक है, नेक्स्ट अगर हम लोग कुछ स्टॉक्स की बात करें तो IEX रोज़ हम लोग इसको रडार के ऊपर रखते ही हैं। अभी तक कोई भी ऑफिशियल खबर तो सामने नहीं है, तो इसलिए हम देख सकते हैं कि एक ही कंसोलिडेशन फेज में स्टॉक हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग बात करेंगे BCG, ये तो आपको पता ही है पेनी टाइप का स्टॉक है। लक का सहारा अगर आपको चाहिए तो फिर आप इनके बारे में विचार कर सकते हैं। जो लोग भी सवाल पूछते हैं, ठीक है, यहाँ पे पंप डंप चलता रहता है यहाँ पे, एंड बुल मार्केट रहते हैं तो Penny Stocks चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो अगर कल मार्केट में अगर कुछ 19-20 हुआ तो फिर ये बाद में वापस नीचे आ सकते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि वर्स्ट के लिए प्रिपेयर रहना है तो फिर आप यहाँ पे सही तरीके से यहाँ पे आगे बढ़ सकते हो। TTML की भी बात करें, सुजलॉन की बात करें, सभी एक ही टाइप के स्टॉक्स देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको इनमें जाना ही है तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बोल चुका हूँ कि बहुत ही कम अमाउंट अगर आप लग, लगा कर जाओगे तो एक आध बार मतलब बोलते हैं ना सेंसिबल डिसीजन यहाँ पे रहेगा, वरना इतने क्वालिटी क्वालिटी के स्टॉक्स पड़े हुए आप देख सकते हो। हमारा पैसा कुछ कुछ स्टॉक्स में पाँच पाँच दस दस गुना होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है, ठीक है। एंड वहाँ पे बिजनेस भी समझ में आ रहा है। बाकी अगर देखा गया तो अगेन कह रहा हूँ दोस्तों कि कल होने के लिए ये सोप का भी जा सकता है, बट जैसे मैंने कहा ना कि लक का सहारा चाहिए कि कुछ तो ऐसा चमत्कारी खबर आ जाए जिसके चलते भागेगा तो ठीक है। तो अगर आप लक का सहारे के चलते आगे बढ़ना चाहते हो तो फिर आप ज़रूर अपनी किस्मत यहाँ पे आजमा सकते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग रहते हैं जो ट्राई करते हैं, अगर चल गया तो अच्छी बात है, कॉन्ग्रेचुलेशन। एंड अगर कल कुछ उन्नीस बीस हुआ, गड़बड़ हुई, तो फिर वापस पैसा रिकवर करने के लिए भी दिक्कत यहाँ पे हो सकती है। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट खबरें थी सारे यहाँ पे मैंने कवर कर ली। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।